Hello friends, my name is Vaibhav Garg and I am from Lucknow. I am also a Rashtrapati Scout of Northern Railway Bharat Scouts and Guide. So आज मैं आपको सिखाऊंगा कि clove hitch कैसे बांधी जाती है। इसे हिंदी में खूंटा फांस भी बोला जाता है। सबसे पहले आप ये ध्यान दें कि hitch क्या होती है। hitch किसी वस्तु पे बांधी जाती है, ठीक है, और जो knots होती हैं वो हमेशा रस्सी पे या एक दूसरी रस्सी पे बांधी जाती हैं। तो आइए शुरू करते हैं। clove hitch के लिए हम एक वस्तु लेंगे, जैसे कि हमने यहाँ पे डंडा लिया है। clove hitch के लिए क्या करना है, हमें सबसे पहले ये एक डंडे पे क्रॉस बनाना है, ठीक है। हमें clove hitch बांधनी है तो हमें इस पर क्या करना है, एक हमने क्रॉस बनाया, ठीक है। हमने पहले रस्सी ली, इसको इसके ऊपर लपेटा, then इसके ऊपर इसको ऐसे क्रॉस बना दिया, ठीक। अभी आपको क्रॉस दिख रहा है, ठीक है। अब इस क्रॉस में से हमें क्या करना है, इन दो क्रॉस के बीच से फिर से आना है, फिर एक लूप लगाना है, इसको उठाना है, इन दोनों क्रॉस के बीच से इसको पार कर देना है, ठीक है, रस्सी को पार कर देना है। जब आप इसे खींचेंगे तो ये कुछ इस तरह से खूंटा फांस आपकी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। इसको बनाने के और भी कई तरीके हैं, वो भी मैं आपको बताता हूँ। आइए दूसरा तरीका देखते हैं। इसको ओपन करना है, ठीक है। दूसरा तरीका है, आपने इसको रखा, ठीक है, किसी भी चीज़ वस्तु पे आनी, वस्तु पे रखा, जिस भी साइड आए, ठीक है, उसके अपोजिट साइड क्रॉस लिया, अगेन फिर से क्रॉस लेंगे, और क्रॉस के अंदर से नहीं निकालेंगे, लूप लेंगे और बस साइड से इसको निकाल देंगे, ठीक है। तो भी आपकी ये खूंटा फांस बन जाएगी। डन। इसका एक और मेथड होता है, वो भी मैं आपको सिखाता हूँ। इसको खोल लेते हैं पहले, ठीक। तो अब क्या करना है, एक सिरा अपनी तरफ मोड़िएगा, एक सिरा अपोजिट की तरफ मोड़िएगा और इन दोनों को आपस में मिला दीजिएगा, ठीक है। इन दोनों को आपस में मिलाने के बाद जो ये वाला लूप है ना, इसमें किसी भी वस्तु को डाल दीजिएगा और इन दोनों रस्सियों को अपोजिट अपोजिट डायरेक्शन में खींच लीजिएगा। तो अगेन ये आप देख रहे हैं, फिर से आपकी clove hitch बन गई है। ये मैंने तीन तरीके से आपको clove hitch बनाना सिखाया। इफ़ आपको कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट पे ज़रूर बताइएगा, मैं उसको प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। और आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो please don't forget to like this video and subscribe my channel. इस पर मैं टाइम टू टाइम ऐसी और भी वीडियोस डालता रहूँगा जिससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। Thank you.